तो वहीं 36 गर्वक्व बोर्ड के अध्यक्ष गुलाम के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पारित होने के बाद सलीम राज को बोर्ड का नया अध्यक्ष उना गया है। चुने गए हैं और जो पूर्ब में थे जस्टिस मिनाजुदीन उनके खिलाफ विस्वास प्रस्ताव लाया गया था। किस तरीके से चुनाव हुआ पहले तो आपको बहुत बहुत बदाई कि आप अध्यक्ष बने हैं। और किस तरीके से चुनाव हुआ कितने लोगों ने आपका समर्थन किया। तरीके से चुनाव हुआ करता हूं कि उन्होंने वापकी और कौम की खिद्मत करने का मुझे मुझे मौका दिया। जो हमेशा सदस्यों की बातों में ख़रा उत्रूंगा और कभी भी कौम की जरूत पढ़ेगी कौम की खिद्मत के लिए खड़ा हूं। कि बहुत सारी पिछली जो वापकोड के सदस्यों का यह कहना था कि बहुत सारी जमीन हैं विवादित हैं और उनको पौम के लिए लेकर आना तो क्या प्राश्मिस्ता हैं रहने वाली हैं। सबसे पहले मानिक ग्राम मंत्री से मिलूंगा और वाप प्रापर्टी में कब्जा किया है उसके सीवी आई जाज करने की मांग करूंगा। अच्छा दूसरे एक और प्रस लिए है कि अभी वक्ट बोड में एक नया विलाया है 2024 क्या उसका आप समर्थन करेंगे। समर्थन के लाइक होंगा तो बिल्कुल मैं समर्थन करूंगा। अच्छा कितने लोग के यहां पर मुद्ध आप भी सदस हैं। टोटल जो है साथ सदस हैं। उसमें से पांच आज उपस्तित थे और चार लोगों ने जो है डॉक्टर सलीम राज को अध्यक्ष निर्वाशित किया। तो तमर्थन के उनके अध्यक्ष बंदेग्ष नहीं आया था यहां पर सामिल नहीं हुआ है। तो पूर्वे में अध्यक्ष रहे हैं वह यहां पर मौजूद नहीं रहे तो उनके खिलाफ अध्यक्ष परस्ताव लाएं गया। नए शादस भारती जलता पाटी से आते हैं डॉक्टर सलीम राज उन्हें चार एक से उनको जीत मिली है और वो नए अध्यक्ष उन्होंने कहा है कि वक्ष वोड को लेकर और कौम को लेकर बहतर काम करने की वह खूसिस करेंगे। पून होने जो वक्ष वो एमेंडमेंट बिल दोजार चौबिस आया है उसको पढ़ा नहीं है पढ़ने के बाद अगर उसे जरूरत पढ़ी तो उसको समर्थन भी करेंगे। क्रिशी उपर्ज मंडी में लगातार किसानों को दी जा रहे ही सुविधाओं और व्यवस्थाओं को लेकर शुकायते मिल रही थी तो वहीं एंड़ी टीवी मंडी की समस्याओं को कलेक्टर के संग्यान में लेकर आया और कलेक्टर ने इसके समाध्धान के लिए डिप्ट बंडे का और चक निरिक्षन किया और किसानों से चर्चा की तो वहीं ज़ारकन के गिरेडी जेल में बंद कोख्यात गैंक्स्टर अमन साहो को ट्रांसेक्ट रिमान पर राइपूर लाए गया है अमन साहो पर कई कारववारियों से वसूली और तीन महीने पहले राजधानी राइपूर के तेली बांदा थानाक्ष्वेत्र में कारववारी के दफ्तर के बाहर फाइरिंग करने जैसे गंभीर आरोप है जिसके चलते पॉलिस उसे राइपूर लाया कर जाच कर रही है